प्रत्येक दिवस की भांति आज भी रात्रि नौ बजे हम यहाँ पर लाइव सेशन शुरू कर रहे हैं और चर्चा प्रारंभ हो चुकी है। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, अभिनंदन है। तो आज का जो विषय है वह भी ऐतरेय उपनिषद से है। ऐतरेय उपनिषद का यह वर्णन दूसरे अध्याय का है। प्रथम अध्याय के तीन खंडों पर हमने चर्चा कर ली और आज दूसरे अध्याय के प्रथम खंड पर चर्चा करेंगे। तो दूसरे अध्याय में ज्यादा खंड नहीं है, प्रथम खंड ही है। फिर तीसरा अध्याय भी है, तो तीन अध्याय कुल मिलाकर मिलते हैं इस उपनिषद के अंदर। तो तीन अध्यायों में क्या चर्चा मिलती है उस पर बात करेंगे। तो प्रथम अध्याय तो हो चुका। प्रथम अध्याय आपने कल सुना कि ब्रह्म का शरीर में प्रवेश कैसे होता है। अब ब्रह्म का शरीर में प्रवेश, कुछ लोग देखिए एक बात जरूर कीजिए कि जो भी लोग हैं, कुछ लोग क्या करते हैं कि आ, बिना सुने ही कमेंट कर देते हैं, बस टाइटल पढ़ते हैं और कमेंट कर देते हैं, तो समस्या यहां पर आ जाती है। तो टाइटल पर बिना सिर्फ टाइटल पढ़कर ही कमेंट ना करिए, सुन लीजिए उसके बाद कमेंट करिए कि इसमें बताया क्या गया है। और जो बताया गया है वो उपनिषद आधारित है। इसके विषय जो लिए गए हैं वो उपनिषदों के श्लोकों पर ही आधारित हैं। अगर मैंने ये लिखा कि ब्रह्म का शरीर में प्रवेश, तो एक महानुभाव ने कमेंट किया कि भाई अब तक तो आप मतलब ये है कि ब्रह्म तो चारों तरफ है तो शरीर में प्रवेश का कोई मतलब नहीं उसका। लेकिन आप ये भी पढ़ लीजिए कि ऊपर लिखा हुआ है ऐतरेय उपनिषद, ऐतरेय उपनिषद वहां ऊपर लिखा हुआ है। तो ऐतरेय उपनिषद लिखा हुआ है तो भाई ऐतरेय उपनिषद में ऐसा कुछ वर्णन होगा तभी तो है। अब यहां पर हमने लिखा है, आज का जो विषय है कि जीवात्मा का दूसरा तीसरा जन्म का रहस्य। तो क्या पहला जन्म नहीं? जीव नहीं, पहले जन्म का भी रहस्य, पहला जन्म, दूसरा जन्म, तीसरा जन्म का रहस्य, आज इस पर हम चर्चा करेंगे। अब यह जो विषय है पहले जन्म, दूसरे जन्म, तीसरे जन्म का रहस्य, यह ऐतरेय उपनिषद पर आधारित है। इसके श्लोकों में ऐसी कुछ चर्चा आई है कि जिसके आधार पर यह विषय लिया गया है। नहीं तो पुनर्जन्म के ऊपर तो कई वीडियोस पहले भी बन चुकी हैं इस चैनल पर, पुनर्जन्म पर कई बार पहले भी चर्चा हो चुकी है।
ठीक है, तो इसीलिए आप इसके, इससे चिंतित ना हो और टाइटल पढ़कर ही कोई निश्चय ना कर ले, किसी निष्कर्ष पर ना पहुंचे। तो कई बार लोग निष्कर्ष पर पहुंच जाते हैं और अपना निष्कर्ष न्याय सुनाने में लग जाते हैं। अब कमेंट देखिए, कई प्रकार के लोग कमेंट करते हैं, लेकिन एक विचार मैं आपके समक्ष जरूर आज प्रस्तुत करूंगा कि आप कमेंट करें, अच्छी बात है, आप प्रश्न पूछें वह भी अच्छी बात है, विचार रखें बहुत अच्छी बात है, लेकिन कई बार वह जो विचारधारा होती है वह एक विचित्र मानसिकता से ग्रसित होती है। अपने आप को मुक्त रखें, स्वतंत्र रखें, ना इस तरफ भागे ना उस तरफ भागे, ना ज्यादा खुशी अच्छी ना ज्यादा मलाल अच्छा, आपने सुना होगा, ठीक, ना ज्यादा खुशी अच्छी ना ज्यादा मलाल अच्छा। तो जिस हाल में वो रखे वो हाल ही अच्छा। तो इसीलिए उस अपने हाल में ही रहें तो बेहतर है, किसी एक तरह बायस ना हो जाएं। और लोग क्या होते हैं कि भाई अपना बायस हो जाते हैं और फिर अपना ज्ञान आज ऐसे ही कोई किसी ने कमेंट किया कि भाई ब्रह्म तो चारों तरफ है, ब्रह्म तो सर्वव्यापी है, फिर ये आप तो लोगों को कंफ्यूज कर रहे हैं। पहले कहते हैं कि ब्रह्म अजन्मा है, फिर कहते हैं कि शरीर में ब्रह्म का प्रवेश हो, हो रहा है। तो ये सारी बातें पता चलता है कि आपका ज्ञान अपूर्ण है और आपके ज्ञान में पूर्णता नहीं है। तो चलिए, ये तो मैं खुद स्वीकार करता हूं कि मेरा ज्ञान अपूर्ण है, ठीक है, ये तो मैं पहले से कह रहा हूं कि भाई मैं कोई ब्रह्म ज्ञानी नहीं हूं। हाँ, लेकिन साथ ही मैं किसी और के भी ब्रह्म ज्ञानी का दावा स्वीकार नहीं करता। कम से कम शास्त्राधार पर तो वो व्यक्ति प्रमाणित नहीं कर पाएगा कि वो ब्रह्मज्ञानी। तथाकथित जिस भी संस्था और गुरु से जुड़ा हो, शास्त्राधार पर तो वो प्रमाणित नहीं कर पाएगा कि वो ब्रह्मज्ञानी। हाँ, गोली बंदूक के नाम पर कर ले, कोई पॉलिटिकल पावर के नाम पर घोषणा कर दे, बात अलग है। दादागिरी के नाम पर कर दे। जब तर्क कटने शुरू हो जाते हैं तो वो अपने आश्रमों की संख्या गिनवाते हैं। जब उनके पास कोई तर्क नहीं होता तो वो अपने आश्रमों की संख्या गिनवाते हैं, संख्या बल बताने में लग जाते हैं कि हमारे इतने फॉलोअर हैं, इतने आश्रम हैं। अरे तुम्हारे इतने फॉलोअर, तुम्हारे इतने आश्रम से क्या फर्क पड़ता है? जो बात कही गई उस संदर्भ में बात करो। तुम्हारे पास उत्तर है तो उत्तर दो, नहीं है तो चुपचाप अपना जाओ, जो कर रहे हो करते रहो। तो जब कोई विकल्प नहीं होता तो आदमी वहां पर आ जाता है। तो इसीलिए किसका ज्ञान, अगर आपके पास पूर्ण ज्ञान है तो आप बांटिए, किसी ने मना किया है क्या? आप जरूरी थोड़ी ना है कि आप इसी चैनल के वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे। अरे जब आपके पास पूर्ण ज्ञान है तो लोग तो आएंगे ही आपके पास, आप जाइए उसको बांटिए, ठीक है जी। तो इसीलिए अपना जो है सोचकर कोई बहुत, क्योंकि किसी के पूर्णता वहीं पर तो आहत हो जाती है जब आसक्ति नजर आती है, जब बाधा नजर आती है। कुछ अब देखिए, कुछ थोड़ा सा मैं इस विषय पर समय लूंगा, फिर ऐतरेय उपनिषद पे आऊंगा। तो अब कुछ ऐसे लोग भी कमेंट करते हैं जो लिखेंगे कि भाई ये हमारा चैनल है, इस चैनल पर आएं और जो है आप इस चैनल को देखें और इसको देखें, इस चैनल पर बहुत ही अच्छी आध्यात्मिक जानकारी दी गई है। ठीक है, अच्छी बात है जी, आप प्रचार कीजिए, लेकिन कितना बार करोगे? अब रिपीटिशन, एक बार व्यक्ति ने कमेंट किया, अब पता चला कि हर वीडियो में एक ही कमेंट किए जा रहा है कि हमारे चैनल पर आए, हमारे चैनल पर आए। हमें, हमने तो आज तक कभी नहीं किया, कभी किसी चैनल पर जाकर कमेंट नहीं किया कि आप Divya Srijan Spiritual चैनल पर आए। एक महानुभाव मिले, पता नहीं कौन थे, वो कोई ट्रिक बता रहे थे मुझको। मुझे Whatsapp मैसेज किया उन्होंने और मैसेज कर कर मुझे लिखा कि आप ऐसा करो कि आप इस प्रकार से अगर आप व्याख्यान देंगे तो लाखों की संख्या में लोग आपसे जुड़ेंगे, अरबों की संख्या में मिलियंस सब्सक्राइबर आपके हो जाएंगे। आप राजनीति के चीजों को उठाइए और उसको आध्यात्मिकता से जोड़कर बताइए। वो कुछ कुछ संदर्भ भी मुझे दे रहे थे, मुझे नहीं समझ में आ रहा था। मैंने उन्हें सीधा एक उत्तर लिख दिया कि मुझे इतनी महत्वाकांक्षा अभी नहीं है, जिस दिन आ जाएगी मैं आपकी बातों को मानना शुरू कर दूंगा, लेकिन अभी मेरे अंदर इतनी महत्वाकांक्षा नहीं है कि मैं एक अंधी दौड़ की तरह जो है कोई फॉलोअर सब्सक्राइबर बनाऊं और लोगों को वो करूं। इसीलिए मैं सीधी सीधी बात, कई लोग मुझसे पूछते हैं कि आपका आश्रम कहाँ है, मैं वहां आना चाहता हूं, आपसे मिलकर आपके सानिध्य में साधना सीखना चाहता हूं। उनको मैं सीधा उत्तर दे देता हूं कि मेरा कोई आश्रम ही नहीं है, ना मेरे पास ऐसी कोई व्यवस्था है कि जिससे कि मैं आपको दस दिन रुकने के लिए आ, कोई व्यवस्था, कोई सुविधा दे सकूं। और आप यहाँ, आप यहाँ आएंगे, और वो भी आज के कोरोना के टाइम में तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि यहाँ आसपास और भी लोग रहते हैं, उनको पता चलेगा कोई बाहर से आया हुआ है तो वो मेरे ऊपर और प्रश्न चिन्ह उठाएंगे। तो इसीलिए अभी ये कोरोना का माहौल से उबर जाया जाए तो फिर एक हो सकता है कि आप यहाँ पर आएं, अपनी व्यवस्था कर कर आप रहें और साधना ध्यान आप सीख सकते हैं।
ठीक है, तो वो भी एक समय पर ही हो सकता है, वर्तमान में तो वो भी संभव नहीं है। और रही बात आश्रम जैसी कोई व्यवस्था रहने की व्यवस्था बिल्कुल नहीं है। भविष्य में हो जाएगी तो मैं इससे मना भी नहीं कर सकता कि भविष्य में नहीं होगी। भविष्य में कई लोग ऐसा सलाह देते हैं कि हाँ ऐसी व्यवस्था अगर आप करें कि भाई जहाँ पर लोगों के कुछ दिनों के रुकने, जैसे कि आश्रम या नेचर केयर होम्स होते हैं जहाँ लोग उपवास के लिए रुकते हैं, लंबे समय तक उपवास करते हैं, वहाँ रहते हैं और एक उनका कुछ आध्यात्मिक ट्रीटमेंट भी होता है, कुछ आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट भी होता है। तो ठीक है, भविष्य की बातें हैं, अगर आप लोग का सहयोग रहा, साथ रहा तो अवश्य ऐसी चीजें हो जाएंगी। तो ऐसे लोग भी कुछ कमेंट करते हैं, कुछ अपने आश्रमों का प्रचार करने वाले करते हैं, तो भाई आपके कमेंट को रोका जाएगा। अगर आप अनावश्यक रूप से कमेंट करते जाएंगे तो आपके कमेंट को रोका जाएगा। ठीक है, तो अनावश्यक रूप से प्रश्न ना ही करें, क्योंकि प्रश्नों का देखिए अंत में कुछ लोगों के तो ये कहना पड़ता है कि भाई आखिर में आपकी साधना ही आपके प्रश्नों का उत्तर ले आएगी, आपकी साधना ही आपके प्रश्नों का उत्तर ले आएगी। ठीक है, अब मिठाई वाले के दुकान पर समोसे कैसे मिलते हैं, बातें कर कर कितना जानोगे जब तक खाओगे नहीं। फिर कबीर ने कहा कि धन धन कहे धनी जो होए तो निर्धन रहे ना कोई, धन धन कहे धनी जो होए तो निर्धन रहे ना कोई। और सारी बातें उपनिषदों की आत्म अनुभूति आधारित होती हैं, अध्यात्म अनुभूति आधारित होती हैं। तो इसीलिए नंबर वन बात कि वीडियोस को सुने और उसके बाद कमेंट करें। ठीक है जी। दूसरी बात कि व्यर्थ की बातों को रिपीट कर कर बार बार ना लिखें और हर वीडियो के नीचे जाकर एक ही कमेंट करना, तो वो भी ना करें। हाँ, अगर आप ये कहते हैं कि आपका ज्ञान अपूर्ण है तो आपकी इस घोषणा से मुझे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन जब आप कुछ आपका कमेंट पढ़कर जब ये लगता है कि आपने वीडियो सुनी नहीं है, ऊपर का टाइटल पढ़ लिया है और अपना कमेंट ठोक दिया है, तो आपको ब्लॉक करने के अलावा कोई विकल्प हमारे पास नहीं बचेगा, वो ब्लॉक ही करेंगे। ठीक है, तो यह जो है आप इन बातों को समझिए और समझकर चलिए और फिर कमेंट कीजिए। व्यर्थ के कमेंट ना करें। आपके कमेंट्स को पढ़कर ना कि भाई इसको कोई मतलब नहीं है, इसको बस कुछ करना है कि भाई मेरा भी प्रश्न पढ़ा जाए और इस उद्देश्य से बस किए जा रहा है और संख्या में बहुत ज्यादा ही किए जा रहा है जिसका कोई मतलब नहीं निकल रहा। और बहुत सारे ऐसे प्रश्न जिनका उत्तर अभी हाल ही कुछ पहले, कुछ दिनों पहले मैंने दे दिया है, फिर से रिपीट हो रहे हैं। उस कंडीशन में भी ऐसा प्रतीत होने लग जाता है कि भाई इनका उद्देश्य है कि मैं एक बहुत ज़्यादा कमेंट करूं या फिर कोई ट्रॉलिंग करने का उद्देश्य, जो भी है इस तरह का उद्देश्य सामने लगता है, तो फिर उनको भी बस समझ जाइए आप, उनको भी क्या, तो चलिए छोड़ दीजिए। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग और ऐतरेय उपनिषद पर चलते हैं। तो ऐतरेय उपनिषद के प्रथम अध्याय में हमने जो भी सुना, जो भी पढ़ा, एक बार उसको फिर से हम दृष्टि डाल देते हैं और फिर हम दूसरे अध्याय पर आते हैं। दूसरे अध्याय की चर्चा आज होने वाली है। कल प्रथम अध्याय की चर्चा हो गई। तो सबसे पहला, सबसे पहली बात ऐतरेय उपनिषद के प्रथम अध्याय में यह बताया गया कि ऐतरेय उपनिषद क्या कह रहा है कि जब यह जगत नहीं था तब आत्मा थी, आत्मा ही आत्मा था और दूसरा कुछ नहीं था। अब उसी आत्मा ने चेष्टा की और उसी के संकल्प से सब कुछ निर्मित होना शुरू हुआ, अनेक लोक उत्पन्न हुए, मृत्यु लोक, अंब लोक, सूक्ष्म लोक, जल लोक और नीचे के लोग, ऊपर के लोग, कई लोक उत्पन्न हुए। फिर उन लोकों के लोकपाल बनाने के का यह निर्णय लिया गया और समस्त लोकों का एक लोकपाल बनाया गया जो कि हिरण्यगर्भ पुरुष के नाम से जाना जाता है। ऐतरेय उपनिषद में हिरण्यगर्भ पुरुष के नाम से जाना जाता है। अब उस पुरुष ने सर्वप्रथम, सर्वप्रथम एक अंडकार के रूप में वो उसका प्रादुर्भाव हुआ, एक अंड के रूप में, और उस अंड में वो अंड फूटा तो उस अंड के फूटने से उसमें से सबसे पहले एक मुख निकला और उस मुख से अग्निदेव प्रकट हुए और फिर उसकी नासिकाएं निकली, वायुदेव प्रकट हुए उसमें से, फिर उसकी आंखें, उसमें से सूर्य, मन से चंद्रमा, कर्णों से दसों दिशाएं, त्वचा से वनस्पति और औषधियां उत्पन्न हुई। और इस प्रकार से उस हिरण्यगर्भ के से ये सारी चीजें उत्पन्न होने लगी। तो वास्तव में हिरण्यगर्भ वह क्या है? जीवात्मा की उत्पत्ति का संकेत है। व्याख्या है कि जीवात्मा जीव अस्तित्व में कैसे आ रहा है, क्योंकि जीव इंद्रियों से संपन्न है, सूक्ष्म लोक में भी इंद्रियों से संपन्न है, तो जीव अस्तित्व में आ रहा है। अब वह जो जीव जो आया, अब उसको भूख और प्यास से युक्त कर दिया गया।
अब ये भूख और प्यास भी एक देवता हो गए अपने आप में। इनको जब भूख और प्यास से युक्त कर दिया गया तो अब वह जीव अनेक लोकों में गमन करने की क्षमता रखता है, वही गमन करता है, इसीलिए उसे लोकपाल कहा गया। जीव ही लोकपाल है और देवता अन्य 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 लोकों के वासी हैं जो उस जीव का ही भरण पोषण करते हैं। देवता कौन है? जो जीव का भरण पोषण करते हैं और जीव से ही जीवन चलता है, इसीलिए जो जीवन को देने वाले हैं वो देव हैं। वायु, इसलिए हम पेड़ों की पूजा करते हैं। अभी वट सावित्री पूजा अभी हुई, तो वट सावित्री पूजा क्या है भाई? वट वृक्ष की पूजा उसमें होती है। तो हम वट वृक्ष उसके जड़ से लेकर पत्तों तक से औषधि बनती है, पीपल के जड़ से लेकर पत्तों तक औषधीय गुण विद्यमान है उसमें। खासकर फेफड़े के, अभी कोरोना का चक्कर आप सुन रहे हैं ना, लंग्स की प्रॉब्लम, लंग्स की प्रॉब्लम के लिए पीपल, पीपल बहुत ही लाभदायी है। पीपल के छाल से आप उसका पाउडर बनाइए, वो एक औषधि है। आप साथ में उसके पिपली या काली मिर्च के पाउडर के साथ मिलाकर, शहद के साथ मिलाकर आप उसका सेवन करें, बहुत लाभ मिलता है। लंग्स के लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। पीपल के छाल का जो बुरादा होता है उसका पाउडर जो निकलता है, कई आयुर्वेदिक औषधियों में इसका प्रयोग होता है, ठीक है। तो इसीलिए तो वृक्षों को भी देव माना गया, वनस्पति को देव, औषधियों को देव, दसों दिशाओं को देव, सूर्य देव, चंद्र देव, इंद्र देव, ये सारे वायु देव, अग्नि देव, ये सारे प्रकट हो गए। उस जीव का वो पोषण करने वाले और वो उससे बन भी रहे हैं। और फिर जाकर उस जीव जो कि भूख प्यास से युक्त हो चुका है, उसने कहा कि भाई मुझे कोई स्थान दो जहां मैं अपने आप को इस भूख और प्यास से मुक्त कर सकूं, जहां मैं अपने आप को अन्न से परिपूर्ण कर सकूं। तो उसे स्थान, गौ का स्थान, गौ का शरीर दिया गया, वो उसमें गया रहा। फिर कहा कि नहीं, इससे मेरा काम नहीं चल रहा। घोड़े का शरीर दिया गया, उसने कहा काम नहीं चल रहा। फिर उसे मनुष्य का शरीर दिया गया और मनुष्य के सौंदर्य को देखकर, मनुष्य शरीर को देखकर वो प्रसन्न हो गया और प्रसन्न होकर उसमें संतुष्ट हो गया। और जिस शरीर में वो संतुष्ट हुआ उसी शरीर में ब्रह्म ने सोचा, उस आत्मा ने सोचा कि सब कुछ मेरे ही, मेरे द्वारा ही बना है, लेकिन फिर भी मेरा जो शुद्ध रूप है वो विद्यमान होना चाहिए इस मनुष्य शरीर में। वो उसमें विद्यमान कर दिया, ब्रह्मरंध्र में उसने विद्यमान किया। और विद्यमान कर देने के कारण मनुष्य के जीव के लिए ही वह तीन अवस्थाएं बन गई। तीन अवस्थाएं बन गई। एक यह ब्रह्मांड, ब्रह्मांड की अवस्था, एक हिरण्यगर्भ की अवस्था जिसे ब्रह्मलोक कहेंगे हम, ब्रह्मा का लोक, क्योंकि हिरण्यगर्भ पुरुष को ही ब्रह्मा माना गया।
फिर एक परमधाम, मोक्ष, कैवल्य की अवस्था, निर्वाण की अवस्था। तो इन तीन अवस्थाओं की भी आ गई। अब वह समझ गया कि यह शरीर बंधन है और इससे मुक्ति होनी चाहिए। कौन समझ गया? वह जीव समझ गया। अब उस जीव के बारे में ही बताया जा रहा है कि वह इस काल चक्र में कैसे फंसता है, इस काल चक्र में कैसे फंसता है और फिर मुक्ति की ओर कैसे आगे बढ़ता है। यह दोनों बातों की चर्चा दूसरे अध्याय में की जा रही है और उसी में को समझाने में पहला, दूसरा, तीसरा जन्म बताया जा रहा है। तो आइए, पहला जन्म किसे कहा गया है वो समझेंगे, फिर दूसरा जन्म किसे कहा गया है वो समझेंगे, फिर तीसरा जन्म किसे कहा गया है वो समझेंगे। तो कहा जा रहा है प्रथम श्लोक में, पुरुषे हवा अयमादितो गर्भो भवति यदेत द्रेत तदेतत् सर्वेभ्यो अंगेभ्यस्तेज संभूतात्मात्मा मंथे वात्मानः बिभर्ति तदधा स्त्रियाम तिंचत्यतैथ तन्न जनयति तदस्य प्रथमं जन्म। यह यह प्रथम जन्म प्रथम जन्म की बात की जा रही है, पहले जन्म की बात की जा रही क्या है? अयम कि यह जो जीव, जो हिरण्य गर्भ से जो जीव प्रकट हुआ है, निश्चय पूर्वक पहले पहल पुरुष शरीर में ही वह गर्भ भवती, वीर्य रूप से गर्भ बनता है। अर्थात कि वह पहले पुरुष शरीर में वह जीव, अब जीव की गति बताई जा रही है कि जीव गतिमान कैसे होता है, कैसे इस संसार के चक्र में वो घूमता रहता है, ये समझाने की कोशिश अब शुरू हो चुकी है पहले श्लोक से। तो उसका पहला पहला स्थान क्या है? वीर्य के रूप में, कि यहां से उसकी यात्रा शुरू होती है और वो पहले जो है वीर्य के रूप में अपने पिता के अंदर ही होता है और फिर पिता के अंगों से उत्पन्न हुआ यह वीर्य रूप जो तेज है वह माता के गर्भ में स्थापित होता है, अपने शरीर में ही धारण करता है, उसको स्त्री में सिंचन करता है, स्त्री में सिंचन कर कर इसको गर्भ रूप में उत्पन्न करता है। और यह स्त्री में सिंचन होने से उस वीर्य का स्त्री में अर्थात मां के गर्भ में सिंचन होने से उसका पहला जन्म माना जाता है। ये उसका पहला जन्म है। ठीक है जी। तो पहला जन्म किसे कहा गया? कि पुरुष के द्वारा स्त्री के गर्भ में वीर्य का सिंचन होना, यह उसका पहला जन्म है, अर्थात पहला बंधन है।
यह पहला बंधन है उसके लिए और पहला जन्म भी है। यह बंधन किस प्रकार से कहा गया है यह भी आगे चर्चा में आ जाएगा। तो चलिए, तो उसको पहला, लेकिन जब तक बंधन नहीं होगा तब तक उसे ज्ञान भी नहीं होगा। एक और समस्या है, बंधन से ही ज्ञान होने वाला है। चलिए कैसे समझाया जा रहा है आगे देखते हैं। तत् स्त्रिया आत्मभूतम गच्छति यथा स्वमंगम तथा तस्मादेनाम न हिनस्ति साश्ये तमात्मान मत्रगतम भावयति, कि वह स्त्री के आत्मभाव को प्राप्त हो जाता है, जैसे अपना अंग होता है वैसे ही इसी कारण इस स्त्री को वह पीड़ा नहीं देता। वह स्त्री यहां आए हुए अपने पति के द्वारा इस गर्भ का पालन पोषण अपने शरीर के अंग के भांति ही करती है। अर्थात गर्भ में आने के बाद भी वह स्त्री उसे पराया नहीं समझती या उसके अंदर पराया होने का भाव नहीं आता। वह उसे अपना ही अंग, जैसे वो अपने शरीर का पोषण कर रही है वैसे ही अपने पति के द्वारा स्थापित किए हुए गर्भ का वो पोषण करती है। अपने पति के द्वारा स्थापित किए हुए गर्भ का वो पोषण करना शुरू कर देती है, बिल्कुल वैसे जैसे कि उसके शरीर का ही अंग हो, कोई भिन्न वस्तु ना हो। ठीक, फिर आगे क्या कहते हैं कि सा भावयित्री भावयितव्या भवति तम स्त्री गर्भम बिभर्ति सो अग्र एव कुमारम जन्मनो अग्रे अधिभावयति स यत कुमारम जन्मनो अग्रे अग्रे अधिभावयत यात्मानमेव तद्भावयत येषां लोकानां संतत्या एवं संतता ही मे लोकास्तदस्य द्वितीयं जन्म। कि वह स्त्री, वह भावित्री, उस गर्भ का पालन पोषण करने वाली जो स्त्री है उसी को भावित्री कहा गया है। भावितव्य पालन पोषण करने योग्य होती है, उस गर्भ को प्रसव के पहले तक स्त्री धारण करती है। जन्म लेने के बाद पहले ही उस कुमार को, या उस कुमार का हो या कुमारी हो, जन्म पुत्र का हो रहा हो या पुत्री का हो रहा हो, अभ्युदयशील बनाता तथा उसकी उन्नति करता है। वह पिता जन्म लेने के बाद पहले ही बालक की उन्नति करता है। वह इन लोकों को बढ़ाने के द्वारा अपनी ही उन्नति करता है। ठीक, क्योंकि इसी प्रकार ये सब लोक विस्तार से प्राप्त होते हैं, वह इसका दूसरा जन्म है। अर्थात कि जब वह गर्भ से बाहर निकल गया और अपने पिता के सानिध्य में आ गया, पिता के सानिध्य में आ गया, अब पिता उसका पालन पोषण करता है, उसे लोकों का ज्ञान भी कराता है।
तो जब पिता के सानिध्य में वो फिर से आ गया तो यह उसका दूसरा जन्म है। अब जीव की यात्रा हो रही है। प्रथम यात्रा में पहला जन्म उसका बताया गया कि पिता के द्वारा माता के गर्भ में उसका गर्भ स्थापित होना, यह जीव का पहला जन्म। दूसरा जन्म कि वो गर्भ से नौ महीने बाद जब बाहर आ गया अपनी माता के गर्भ से प्रसव के द्वारा, जब वो बाहर आ गया तो यह उसका दूसरा जन्म माना जाएगा। तो यहाँ पर यह उसके दूसरे जन्म का रहस्य बताया जा रहा है। फिर आगे कहते हैं, सो अस्यायमात्मा पुण्यभ्य प्रतिधीयते अथास्यामित्र आत्मा कृतकृत्योपयोगतः प्रेति स इतः प्रयन्नेव पुनर्जायते तदस्य तृतीयं जन्म। कि वह पुत्र रूप में उत्पन्न हुआ वही जीवात्मा इस पिता के शुभ कर्मों के लिए उसका प्रतिनिधि बना दिया गया और उसके अनंतर इस पुत्र का यह पिता रूप दूसरा आत्मा अपने कर्तव्य पूरा करके आवी आयु पूरी होने पर मरकर चला जाता है और वह यहाँ से जाकर पुनः उत्पन्न हो जाता है और पुनः उत्पन्न होना यह इसका तीसरा जन्म है, अर्थात जिसे हम पुनर्जन्म कहते हैं उसे तीसरा जन्म कहा जा रहा है। ठीक है, तो पहला जन्म किसे कहा जा रहा है, थोड़ा सा विचार कर लें इस पर। पहला जन्म कहा जा रहा है पिता के द्वारा माता के गर्भ में गर्भ की स्थापना वीर्य सिंचन के द्वारा। पहला जन्म मां के गर्भ में आते ही पहला जन्म उसका हुआ। दूसरा जन्म जब वह उस लोक से, अब यहाँ पर ना आप अभी इस बात को सुनकर थोड़ा सा सोच रहे होंगे कि भाई ऐसा क्यों कहा गया, यह प्रश्न आ सकता है कि ऐसा क्यों कहा गया। अभी आगे क्लियर होगा। अभी हमने चार श्लोक इसके लिए हैं, अभी दो श्लोक बाकी है जिसमें ये, ये रहस्य खोला जाएगा कि ऐसा क्यों कहा गया कि वीर्य का सिंचन पहला जन्म और फिर नौ महीने बाद जब गर्भ से बाहर निकला तो दूसरा जन्म, और फिर इस शरीर में जीवन को जीने के बाद अपने ऋणों को पूर्ण करता है, प्रकृति ऋण, पितृ ऋण सबको पूर्ण करता है, खुद विवाह कर कर खुद अपनी पत्नी के द्वारा संतान उत्पत्ति कर कर वह पितृ ऋण से मुक्त होता है। तो इस प्रकार से अपना जीवन जीते हुए फिर वो जब मृत्यु को प्राप्त हो जाता है, देह का स्थूल देह का त्याग करने के बाद जब दोबारा अपने कर्मों से शरीर धारण फिर से कर लेता है तो वो उसका तीसरा जन्म कहा जाएगा।
वो उसका तीसरा जन्म कहा जाएगा। फिर से वो किसी पिता और माता का सहारा लेकर गर्भ में स्थापित होगा, तो वो उस जीवात्मा का तीसरा जन्म। और तीसरा जन्म हुआ तो वो जो तीसरा जन्म था फिर से पहला हो गया और फिर से वो गर्भ से बाहर निकलेगा। अब ऐसा क्यों कहा जा रहा है? ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि यहां पर एक रहस्य खोला जाएगा अगले श्लोक में। क्या? कि जिस वक्त माता के गर्भ में गर्भ की स्थापना होती है, एक स्त्री गर्भवती हो जाती है, सगर्भा हो जाती है, उस समय से लेकर नौ मास तक वो जो जीवात्मा जो उस गर्भ में वास करने वाला है वो एक जीवन को जीता है, वह एक जीवन को जीता है। उस समय प्रसव के बाद जब वो गर्भ से बाहर आ जाता है तो एक दूसरा जीवन जीना शुरू कर देता है। जितने दिन वो गर्भ में वास करता है उतना दिन एक, एक दूसरा जीवन जी रहा होता है। उसमें वो कई अनुभूतियों को प्राप्त कर रहा होता है। मां के गर्भ में रहते हुए कई अनुभूतियों को प्राप्त कर रहा होता है। मां के गर्भ से बाहर निकलने के बाद फिर वह दूसरा जीवन जीना शुरू करता है। इसीलिए कहा गया कि जब मां के गर्भ स्थापित हुआ उस समय पहला जन्म, प्रसव के द्वारा बाहर निकला दूसरा जन्म, और जब यह शरीर छूट जाएगा तो फिर तीसरा जन्म लेगा दूसरे शरीर में, पुनर्जन्म जिसको हम कहते हैं। तो पुनर्जन्म को तीसरे जन्म की संज्ञा दी गई है। ठीक, अब आगे हम चलते हैं, आगे का श्लोक क्या वर्णन करता है इस विषय में उसको स्पष्ट करते हैं। ठीक है, आगे देखिए, कहा जा रहा है तदुक्त मृष्णाम गर्भेनु सन्नवेशा वेदमहम देवानाम जानिमानि विश्वाशतम मापुर आय सिर रक्षन्नधम धः शेनो जवसा निर्दीयमीति गर्भ एवै तक्षयानो वामदेव एवमुवाच। वही बात ऋषिना, ऋषियों द्वारा कही गई है। सुनो, मैंने गर्भ में, तदुक्त मिश्ना अर्थात वामदेव ने कहा कि मैंने गर्भ में रहते हुए ही इन देवताओं के बहुत से जन्मों को भली भांति जान लिया। तत्वज्ञान होने से पूर्व मुझे सैकड़ों लोहे के समान कठोर शरीर ने अवरुद्ध करके रखा था। बाज पक्षी की भांति वेग से उन सबको तोड़कर उनसे अलग हो गया हूं। गर्भ में ही सोए हुए वामदेव ऋषि ने उक्त प्रकार से अपनी यह बात कही। अब इस उपनिषद में वामदेव की कथा सुनाई दे जाती।
कि वामदेव ऋषि ने अपना अनुभव बताया। क्या अनुभव बताया? कि मैं माता के गर्भ में रहते हुए मैंने अपने अपने कई जन्मों को जाना और साथ ही देवताओं के भी जन्मों को मैंने जान लिया। और मैं माता के गर्भ में कैसे था, किस प्रकार से था, तो वह वह भी इसका भी उल्लेख कर रहे हैं। वह कह रहे हैं कि लोहे के समान कठोर शरीरों ने मुझे अवरुद्ध करके रखा हुआ था। अनेकानेक जन्म के कर्म संस्कारों की जो जंजीरें हैं वो उन्हें कस के बांध के रखा हुआ है, कस के बांध के रखा हुआ है और अनेकों शरीरों का बोझ मेरे ऊपर है। जब तत्व ज्ञान होने लग जाता है, जब मुक्ति का साधन मिलने लग जाता है, तो ये खुद का शरीर भी बोझ लगने लग जाता है। तो वामदेव कह रहे हैं कि जब मैं मां के गर्भ में था तो मां के गर्भ में रहते हुए ही मैंने देवताओं को जान लिया, अपने भी कई जन्मों को जान लिया, मां के गर्भ में रहते हुए ही। तो वास्तव में जितने दिन एक बालक मात्र वामदेव नहीं, एक शिशु जब मां के गर्भ में पल रहा होता है तो वो एक जीवन जी रहा होता है। इसीलिए कहा गया कि गर्भ स्थापना के समय पहला जन्म, गर्भ से बाहर निकलने पर दूसरा जन्म, और समझो कि जब ये शरीर छूटेगा तो भी तुम एक गर्भ से बाहर निकल रहे हो, इस स्थूल प्रकृति के गर्भ से बाहर निकल रहे हो, फिर से धारण करते हो तो तुम्हारा तीसरा जन्म होता है, फिर से शरीर धारण करते हो तो तुम्हारा तीसरा जन्म होता है। तो इस प्रकार से वामदेव की घटना यहां बताई गई, उनका अनुभव यहां लिया गया कि इस ऐसा समझने के कारण ही यहां पर कहा जा रहा है। पहला जन्म, दूसरे जन्म, तीसरे जन्म की बात यहां पर की जा रही है। स एवं विद्वान अस्मात् शरीर भेदा दुर्ध्व उत्क्रम्या मुष्मिन स्वर्गलोके सर्वांग कामान नाप्त्वा मृतः संभवत संभवत। इस प्रकार जन्म जन्मांतर के रहस्यों को जानने वाला वह वामदेव ऋषि इस शरीर का नाश होने पर संसार के ऊपर उठ गया और ऊर्ध्व गति के द्वारा परम धाम में जाकर स्थापित हो गया और वह अमृत हो गया, अमृत हो गया। संपूर्ण कामनाओं को पूर्ण करते हुए वह पूर्ण काम हो गया और वह अमृत हो गया। इस प्रकार से यहां पर कही बात कही जा रही है, बात यहां पर बताई जा रही है कि वह अमृत हो गया। तो यहां पर भी लिखा गया पिछले श्लोक में भी कि निर्दयम इति जवसा निर्दयम, बड़ी वेग से, जैसे बाज पक्षी, शेना, शेना का मतलब होता है बाज पक्षी। तो इस श्लोक में जो शब्द प्रयोग किया गया शेनो जवसा निर्दयमिति, शेनो जवसा नर्दीय मीति, कि शेन की भांति, बाज पक्षी की भांति बड़े वेग से उन सभी बंधनों को मैंने तोड़ दिया। वो सारे शरीर जो मुझे अवरुद्ध करके रखे थे मैंने तोड़ दिया और गर्भ में ही सोए हुए वामदेव ऋषि ने यह ज्ञान कर लिया कि आत्मा क्या, सत्य क्या, यह जन्म सत्य या फिर यह अजन्म असत्य। और वह उसने यह घोषणा कर दी, वामदेव ऋषि ने यह घोषणा कर दी कि भाई यह जितना भी जन्म मरण की घटनाएँ घट रही हैं वास्तव में यह अंतःकरण और इंद्रियों की घटना है। वामदेव ऋषि क्या कहते हैं कि यह किसका जन्म हो रहा है? इंद्रियों और अंतःकरण का ही जन्म हो रहा है। आत्मा ना तो कभी जन्म लेती है, आत्मा ना तो कभी मरती है। इस बात का स्पष्टीकरण दे दिया गया। ठीक है, इस बात का स्पष्टीकरण दे दिया गया किस जन्म जन्मांतर में कौन जन्म लेता है, कौन इस प्रकार से बार बार मृत्यु को प्राप्त होता है, कौन यंत्रणा को सहता है, यंत्रणा को सहने वाला भी कौन है। ठीक, तो इन सब का उत्तर देते हुए यहाँ पर अंत में कह दिया गया कि वास्तव में यह नहीं समझना चाहिए कि आत्मा का जन्म हो रहा है, जन्म किसका हो रहा है? अंतःकरण और इंद्रियों का। अंतःकरण और इंद्रियों का, इंद्रियाँ कौन कौन सी? जो ज्ञान इंद्रियाँ हैं, कर्म इंद्रियाँ हैं, सूक्ष्म शरीर का अंग है वो। और फिर अंतःकरण मन बुद्धि चित्त अहंकार, जिसे हम अंतःकरण चतुष्टय कहते हैं। तो जन्म अंतःकरण और इंद्रियों का हो रहा है, आत्मा तो सर्वदा अजन्मा ही है। ऐसी स्वीकृति यहाँ पर अंत में दे दी जा रही है, ऐसी स्वीकृति यहाँ अंत में दी जा रही है। ठीक है, तो यह विचार करते हुए, यह समझते हुए इसको समझना है। तो ऐतरेय उपनिषद कोई नया विषय लेकर नहीं आया, लेकिन एक नवीन ढंग से, ज़्यादा रोमांचक ढंग से आत्मा को ही समझाने का प्रयास किया जा रहा है। ठीक है, तो चलिए अब एक अध्याय इसमें बचता है, तीसरा अध्याय, उस पर हम चर्चा करेंगे। और इससे संबंधित कुछ और भी विषय, किसी ने प्रश्न किया है कि अपान वायु में मृत्यु देव का वास क्यों हुआ ऐसा, क्योंकि पिछले कल ही हमने बताया कि अपान वायु में अन्न का ग्रहण कौन करता है, अपान वायु करता है। ये कल की चर्चा में हमने सुना है। अपान वायु ही अन्न का ग्रहण करता है, अपान वायु में ही मृत्यु देव का वास हो जाता है। तो मृत्यु देव का वास अपान वायु में क्यों और कैसे, इसका क्या सांकेतिक अर्थ है, तो इस पर भी हम एक दिन चर्चा करने का प्रयास करेंगे आने वाले समय में। चलिए ठीक है, ठीक, तो चलिए आपके कमेंट्स देख लें। अपूर्व विश्वकर्मा, बबीता धीमान जी, बहुत बहुत अभिनंदन आपका। अभिषेक कुमार जी, जगत नारायण जी, स्मिता सावंत जी, ऋषि करीर जी, सुशांत दास जी, सरोज कृष्णानी जी, बहुत बहुत अभिनंदन। गोपाल शर्मा जी, माधुरी कोल्हे जी, आपका भी बहुत अभिनंदन। राजू पाल जी, बलवंत सिंह गोहिल जी, झमकराज थापाई ये जी, आपका भी अभिनंदन। विक्रम सिंह जी, अभिनंदन। गोपाल शर्मा जी, ब्रह्मपाल कुमार जी, गुरु जी ओम नमः शिवाय। रिक्वेस्ट है कि उनतीस जून से शुरू होने वाले कोर्सेज का टाइम मॉर्निंग फोर ओ क्लॉक करने की कृपा करें। अब क्या है कि देखिए, फोर ओ क्लॉक मॉर्निंग करने की कृपा करें, क्यों कृपा करें? हम कृपा नहीं कर सकते। कृपा कुछ करने से ही आप जो पाएंगे वही कृपा है। ठीक है, समझ गए? तो 29 तारीख को जितने लोग ज्वाइन करेंगे, अब उनकी क्या सुविधा होगी उसके अनुसार से समय का निश्चय किया जाएगा। और वास्तव में समय का निश्चय, क्योंकि लाइव सेशन तो बस तीन चार ही होंगे भाई, ज्यादा लाइव सेशन नहीं होंगे। जो लाइव सेशन होंगे वो तीन चार ही होंगे। और अभी भी कल से कोर्स शुरू हो जाएगा। कल से आपको, कल भी कोई लाइव सेशन नहीं होगा। कल आपको मैसेज मिलेगा एक कि यह कोर्स किस प्रकार से चलने वाला है, आगे बढ़ने वाला है। आपको वीडियोस मिलेंगी, उन वीडियोस का आपको प्रैक्टिस करना है, अभ्यास करना है और फिर लाइव होगा। ठीक है जी, फिर लाइव होगा। और रही बात कि 29 तारीख को कितने बजे से करना है, तो यह जो लोग ज्वाइन करेंगे वह किस उम्र के हैं, क्योंकि देखिए ज्यादातर तो जो लोग ज्वाइन करते हैं उनमें युवाओं की संख्या बहुत कम होती है। ठीक है, तो बुजुर्गों की संख्या होती है। अब कौन किसके लिए क्या सुविधा है, ज्यादातर लोगों के लिए कौन सा समय उचित है। अगर उनको लगता है कि सुबह चार बजे का समय उनको सपोर्ट करता है, उनको कोई दिक्कत नहीं सुबह चार बजे उठकर और पूरी सचेतता के साथ शिविर अटेंड करने में, तो निश्चय ही चार बजे का रख लेंगे, नहीं तो नहीं रखेंगे। ठीक है जी, आपने एक बार ऐसा प्रश्न कर दिया, मैंने उत्तर दे दिया, शायद अगली बार आपके प्रश्नों का उत्तर ना दूं। ठीक है, ऐसे प्रश्न का, क्योंकि भाई जब सामूहिक एक्टिविटी, हाँ उसके बाद जब वह कोर्स कंप्लीट कर लेंगे तो मैं उनसे कह सकता हूं कि आपको इस समय साधना के लिए जगना है, उठना है, आप उठिए और मेरे साथ बैठिए, तो मैं कह सकता हूं। लेकिन जब तक कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ है तब तक तो उनका ध्यान रखना पड़ेगा कि उनका, उनको कौन सा समय सूट करता है। इसीलिए लाइव सेशन जो आएंगे वो ज्यादातर संडे के दिन ही निश्चित किया जाएगा। हॉलीडे के दिन हम कोशिश करेंगे कि लाइव सेशन आपको रखा जाए, ताकि जो वर्किंग लोग हैं, वर्क फ्रॉम होम भी कर रहे हैं बहुत सारे लोग, वो भी अटेंड करते हैं सेशन को और दूसरे लोग भी अटेंड करते हैं, तो जो वर्किंग लोग हैं वो जो है साथ में अटेंड कर सकें। अगर संडे को होता है तो ज्यादातर कोशिश इसी प्रकार से होगा। ठीक है जी, चलिए तो ये समझे। उषा श्रीवास्तव जी अभिनंदन आपका भी, रूपलाल विश्वकर्मा जी अभिनंदन, हेमेंद्र कुमार जी नमस्कार सर, क्या है आपके चैनल से जुड़ सकते हैं यदि आपकी इच्छा हो आदरणीय तो? जी हाँ, जुड़िए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को और आप सुना करें। हाँ, ध्यान साधना से चैनल से जुड़ने के लिए तो सब्सक्राइब करना ही पर्याप्त है। चैनल से जुड़ने के लिए तो सब्सक्राइब करना ही पर्याप्त है। और अगर आप ध्यान साधना, योग साधना, योग ध्यान, ध्यान योग की क्लासेस, कोर्सेस करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको फिर ज्वाइन करना पड़ेगा। उसका जो शुल्क है वो देकर आपको उसको ज्वाइन करना पड़ेगा। ठीक है, तो वो आप ज्वाइन कीजिए और गंभीरता पूर्वक उसका लाभ उठाइए। तो गंभीरता ही महत्वपूर्ण है, इसीलिए ये कोर्सेस अलग से चलाई जाती हैं। ठीक है, तो यह आप अच्छे से समझें और इसका लाभ उठाएं। तो जुड़ने का यही तरीका है। तो चैनल से जुड़ना तो आप सब्सक्राइब कीजिए, चैनल से जुड़ गए। राम निवास मीना जी, जय श्री कृष्ण जी, भीम सिंह मीना जी, ओम हरि जी, एसपी सैनी आचार्य जी हरिओम, अंजू श्रीवास्तव जी प्रणाम जी आपको भी, अनिल कुमार जी, जागृत जगत में जो कुछ भी दृश्यमान है वह सब कुछ ब्रह्म का ही फैलाव है, विवर्त है, मैनिफेस्टेशन है। जी हाँ, लेकिन इंद्रियों के कारण ब्रह्म ना दिखाई देकर कुछ और दिखाई देता है। ठीक है, हरिओम तत्सत। मैंने आपसे हर प्रश्न आदर पूर्वक तथा जिज्ञासा हेतु पूछे, ये सफाई देने की जरूरत नहीं है, क्यों आवश्यकता पड़ रही है? बहुत सारे लोग हैं वो तो कुछ ऐसा सफाई नहीं दे रहे हैं, तो इसमें आवश्यकता नहीं पड़ रही है, तो आप स्वयं ही अपना विचार कर कर अपना प्रश्न लिखिए, करिए। ठीक है, लेकिन प्रश्न ही पूछना है ये उद्देश्य नहीं, प्रश्न की आवश्यकता है तो प्रश्न करिए। ठीक है, हम्म, तो अवनी भट्टाचार्य जी, अभिनंदन आपका। रचना जी, अभिनंदन। अनिल कुमार जी, हमें समझना चाहिए कि यहाँ जो व्याख्याएँ होती हैं वह सब उपनिषदों पर आधारित हैं। जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, तो यही बात है। तो लोग कई बार ये सोच लेते हैं कि भाई ये अपनी कोई बात बताएँगे। अब कई लोग ऐसा भी सलाह देते हैं कि नहीं नहीं, आप अपनी बात बताइए, जो लिखा हुआ है वो क्या, जो असली संत होते हैं वो अपनी बात बताते हैं। तो मैंने मैंने उन्हें कहा तो इसका मतलब कि आपके अनुसार मीराबाई संत नहीं थी, ठाकुर रामकृष्ण परमहंस संत नहीं थे, कबीर संत नहीं थे, तो उनकी बातें शास्त्रों से क्यों मिल जा रही हैं? और उससे पहले आदि गुरु शंकराचार्य संत नहीं थे, महर्षि पतंजलि संत नहीं थे, बताइए आप, क्या वो संत नहीं थे? वाचस्पति मिश्र क्या संत नहीं थे? तो उन्होंने शास्त्रों का आधार, स्वामी विवेकानंद जी क्या संत नहीं थे? स्वामी विवेकानंद जी जब वो वो गए, उन्होंने कहा एक जगह पर कि भाई जो ये कहता है कि मैंने वेदों से अलग कुछ ढूंढ लिया, अलग कुछ जान लिया, तो समझ लेना कि वो समाज को मूर्ख बना रहा है, वो समाज को मूर्ख बना रहा है। क्योंकि जब भी वो आध्यात्मिक मार्ग पर चलेगा, अंतर्मुखी साधना करेगा, ध्यान योग के वास्तविक और सही तरीके से चलेगा, तो वो कभी भी वेद का विरोध नहीं होगा। क्योंकि अगर उसने वेदों का अध्ययन ना भी किया हो तो भी उसे वही अनुभूतियाँ प्राप्त होंगी जो वेदों में पहले से वर्णित है। यही कारण था कि कबीर ने वेद ना पढ़े, ठाकुर रामकृष्ण परमहंस ने वेद ना पढ़े, लेकिन उनकी सारी अनुभूतियाँ वेदों से ही मिलती थी, क्योंकि वेद लिखे ही गए हैं उन ऋषियों के द्वारा जिन्होंने अपने हृदय में ध्यान योग के द्वारा समाधि की अवस्था में जिन तत्वों का अनुभव किया। इसलिए वेद कहाँ प्रकट हुए? तो ऋषियों के हृदय में प्रकट हुए। वेद को लिखने वाले कोई कोई उसका रचयिता नहीं, कोई उसका लेखक नहीं। यह तो ऋषियों की अनुभूतियाँ हैं जो उन्होंने अंकित किए हैं, उनके अनेकों मंडल मिलते हैं, तो कोई इसका ले, मुख्य लेखक नहीं है। हाँ, वेदश्रयान वेद व्यास जी ने इसके चार भाग किए, ऋक, यजु, साम और अथर्व। वो एक अलग बात है, अथर्व वेद बहुत बाद में आया। तो यह विषय है वेदों का। तो ऋषियों के इसलिए वेद अपौरुषेय हैं, अपौरुषेय हैं, अर्थात इसे किसी ईश्वर या भगवान ने भी नहीं लिखा।
जैसे आप सुनते हो ना कि भाई ऊपर वाले ने कोई किताब पकड़ा दी, अपने किताब में उसने बातें लिख दी। जी नहीं, यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है। वेद अपौरुषेय हैं, उसे किसी ईश्वर या भगवान या देवता ने नहीं लिखा है। ठीक है, तो वेदों की अनुभूतियाँ, इसीलिए उपनिषद सम्मत, उपनिषद वेद सम्मत हैं, तो उसे समझना चाहिए। जीवन का पुनर्निर्माण कैसे करें, चेतना की पुनर्रचना का क्या अर्थ है? पुनर्रचना नहीं, चेतना का विकास होना चाहिए। जैसे यहाँ पर कहा गया कि वाम ऋषि ने सारे बंधनों को, अवरुद्ध बंधन जो थे उनको तोड़ दिया और तोड़कर वो अमृत हो गए। अमृत मतलब अमर हो गए, परमधाम को उन्होंने प्राप्त कर लिया। ठीक है, तो चेतना को विकसित करना चाहिए। ठीक है, चेतना को विकसित करना चाहिए, तो ये चीज होगा। तो चलिए आगे चलें। हाँ जी, क्लेवर माइंड जी, देख के अनदेखा क्यों कर रहे हो? क्या अनदेखा अनदेखा भाई? ठीक है, कौन सा अनदेखा? ठीक है, जय शनिदेव महाराज की, दादा खचर, दादा खचर जी, ठीक है, ठीक ना। रंजीत सिंह जी, बोधिसत्व समाधि तुरिया कैवल्य में कुछ अंतर, कुछ समानता? तुरिया और समाधि में कैवल्य में अंतर है। तुरिया और कैवल्य के अंदर अंतर है। उस विचारधारा को कैसे बदले जो पदार्थ जगत और कर्मों के विभिन्न रूपों को साकार करने के लिए चेतना को मूर्त रूप देती है, इसे जीवन का पुनर्निर्माण कर सके। योग से, ध्यान योग से बदलेगी विचारधारा, ध्यान योग की शक्ति से, एकाग्रता की शक्ति से ध्यान योग करना पड़ेगा और अपने योग बल को बढ़ाना पड़ेगा, विचारधारा बदलेगी, क्यों नहीं बदलेगी? फिर वह विचारधारा आध्यात्मिक अनुभूतियों पर निर्भर होगी।
मैं चैतन्य स्वरूप हूं, यह अनुभूति बराबर बनी रहे, बिना DHYAN YOG के कैसे संभव है? ठीक है, मैं एक बार कह सकता हूं कि आप हमेशा चिंतन करें कि आप चैतन्य स्वरूप हैं, आप चैतन्य स्वरूप हैं, वह भी एक तरीका है, उसमें भी एकाग्रता बन रही है। लेकिन DHYAN YOG के द्वारा जो अनुभूतियां हमें मिलती हैं वह स्वयं ही हमें बार-बार उस चैतन्य रूप से जोड़कर रखती हैं। ठीक है, फिर अगर संसार हावी भी होना चाहे तो हम उसे बड़ी आसानी से अपने आप से अलग कर लेते हैं। संसार के हावी होने का मतलब संसार की ऐसी व्यथाएं जो प्रतिक्रियात्मक हैं और हमारे मन में प्रतिक्रिया उत्पन्न कर देती हैं, हमें एक दिशा में बायस करने की कोशिश करती हैं, उनसे हम अपनी रक्षा कर पाते हैं। ठीक है, भूप सिंह खीचर जी, मनोज कुमार जी, ठीक है। आपने भगवान को देखा है? जी हाँ, जो भगों से संपन्न होते हैं, जो भगों से संपन्न होने की जहां तक बात है, भगवान किसे कहते हैं? जब आपने भगवान देखने की बात कर दी तो भगवान किसे कहते हैं? और भगवान कोई संस्था या गुरु जी क्या कहते हैं वो बात नहीं, शास्त्र क्या कहते हैं, सीधी सी बात। छह भगों से संपन्न ही भगवान है। जो धन से संपन्न वो धनवान, जो रूप से संपन्न वो रूपवान, और जो भगों से संपन्न वो भगवान। तो मैंने एक पुरुष ऐसा देखा है जो कि भगवान के स्वरूप है। ठीक है जी, अब वो मेरे निजी जीवन का अनुभव है। आप यहां कहो भी लाख लाख रुपए भी दे दोगे, अकाउंट में ट्रांसफर कर दो, तो मैं नहीं बता सकता। ठीक है जी, समझ गए। लेकिन किसी और अवस्था को मैं भगवान नहीं मानता। शास्त्रों के अनुसार छह भगों से संपन्न जो है वही भगवान है। तो एक मैंने ऐसा देखा है। ठीक है, चलिए, तो हो गया भूप सिंह खीचर जी, भूप राम राम जी। गुरु जी परम धाम में जाना ही मोक्ष है, मोनिका रघुवंशी जी हाँ, परम धाम में जाना ही मोक्ष है, बिल्कुल सही बात। भगवान होते ही नहीं है, ठीक है जी, नहीं होते, मानो, मानने की छूट है। सूरज को चांद मानो, चांद को सूरज मानो, क्या फर्क पड़ता है। आत्मा का सकाश क्या है? आत्मा का सकाश आत्मा ही है।
ठीक है जी। जैसे कि बिजली है और बिजली जब फिलामेंट से गुजरती है तो बल्ब जल जाता है। अब बल्ब किससे जला? आप कहोगे बिजली की ऊर्जा से जला, बिजली की शक्ति से जो जला, आप कह दोगे ना। लेकिन बिजली का कोई शक्ति वक्ति से मतलब नहीं, बिजली तो बस बिजली है। हाँ, अब उससे शक्ति विकसित हो रही है वो एक अलग बात है। तो वैसे ही आत्मा आत्मा है, आत्मा का सकाश ही प्रतिबिंबित होते हुए अनेक रूप धारण करते हुए संसार की रचना कर देता है, जो कि इंद्रिय अनुभूति में संभव है, ऐसे नहीं। ठीक, तो चलिए, आत्मा की सकाश क्या है महाराज? आत्म वेद वेदा का वमन हो पाएगा? वमन हो पाएगा मतलब जरूर उनका प्रचार होगा। या हमारी मनोज कुमार जी, गुड्डी सोनी जी प्रणाम जी, ये हम मनोज कुमार, ये हमारी मन भगत कहानियां हैं कि इसे, हाँ ठीक है मनोज जी, अपना समय बर्बाद मत कीजिए मनगढ़ंत कहानियों के पीछे और इस चैनल पर सुन विचारों को सुनने के पीछे अपना समय बर्बाद मत कीजिए। ठीक। Sir, I am from West Bengal, eagerly want to learn Vedas. Learning Vedas is a two types of, एक तो है कि वैदिक दर्शन को आप जानेंगे, वैदिक फिलॉसफी को आप जानेंगे, और एक है कि वेदों को आप सीखेंगे तो उसके लिए आपको वेदांगों का अध्ययन करना पड़ता है। वेदांग क्या है? शिक्षा, व्याकरण, निरुक्त, छंद, ज्योतिष, छह प्रकार के वेदांग जो बताए गए हैं उन्हें भी छह शास्त्र कहते हैं। तो वह जो है उनका अध्ययन करने से आप वेदों का अध्ययन कर सकते हैं, अन्यथा वैदिक दर्शन का अध्ययन, तो इस चैनल के माध्यम से वैदिक दर्शन की चर्चा होती है। वेदों को अध्ययन करने का अपना एक नियम है, उनको जानने का, संस्कृत भाषा का वो ज्ञान, उच्चारण का सही ज्ञान, उन सबको करना, उनके अर्थों को भी समझना, निरुक्त का ज्ञान होना, छंद का, व्याकरण का, शिक्षा का, ठीक है, तो इन सब का, ज्योतिष का, इन सब का जब ज्ञान होगा तो वेदाध्ययन सही ढंग से होगा। और दूसरा वैदिक दर्शन का अध्ययन करना, वैदिक फिलॉसफी का अध्ययन करना, तो ये जो चर्चाएं यहां पर चलती हैं वो वैदिक दर्शन से हैं। तो अर्थात वैदिक दर्शन मतलब वैदिक कॉन्सेप्ट्स, वैदिक कॉन्सेप्ट्स को समझना, उसको उद्देश्य कर कर हम यहां पर व्याख्यान ले आते हैं। ठीक है, ठीक है जी, आप सब बेवकूफ बनाते हैं, आप इतने शक्तिशाली हो तो भगवान का साक्षात्कार कराएं तो विश्वास होगा। देखो जी सुनो, मैंने कह दिया भगों से संपन्न ही भगवान है, दूसरा कोई भगवान नहीं मानता। रही बात कुछ संस्था वाले कुछ कहते हैं कि यहां जो ज्योति का दर्शन होता है उसे भी भगवान कहते हैं। अगर वैसा दर्शन करना चाहते हो तो हमारा DHYAN YOG COURSE ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन शास्त्र सम्मत ढंग से यहां दिखाई देने वाली ज्योति भगवान सिद्ध नहीं होती है। हाँ, वो ब्रह्म की अभिव्यक्ति होती है, लेकिन उसे हम ब्रह्म की अभिव्यक्ति तो सब कुछ पूरा संसार ही ब्रह्म की अभिव्यक्ति है वैसे तो, लेकिन वो अंतर्मुखी है, इन नेत्रों का विषय नहीं है, तो इसीलिए वह एक दिव्य अनुभूति है, यह जरूर कहा जा सकता है। आप करना चाहते हैं आप आ सकते हैं, आप आ सकते हैं मतलब DHYAN YOG का COURSE ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप ऐसी DHYAN YOG करना चाहते हैं जिससे कि अंतर्घट में ऐसे ज्योति दर्शन साक्षात्कार हो जाए, दिव्य साक्षात्कार हो जाए, तो आप ज्वाइन कर कर आप साधना के द्वारा उसको प्राप्त कर सकते हैं। रही बात भगवान को देखने की, भैया भगवान तो वही है जो भगों से संपन्न है, ठीक है, भगवान उसी को कह सकते हैं, दूसरा किसी को भगवान नहीं कह सकते। तो भगवान के साक्षात्कार के लिए घूमिए, ऐसे ढूंढिए कोई ऋषि मुनि सिद्ध जो कि भगों से संपन्न हो, संपूर्ण ऐश्वर्य उनके पास हो, कीर्ति हो, वीर्य हो, सब उनके पास हो, आप ढूंढिए ऐसे कोई सिद्ध पुरुष आपको मिल जाए जो कि भगवान की श्रेणी में हो। राम भगवान थे, श्री कृष्ण भगवान थे, ऋषि पिप्पलाद को भी भगवान कहा गया है प्रश्नोपनिषद में, अगस्त मुनि विश्वामित्र को भी भगवान कह के संबोधित किया गया है। ठीक है, तो आप जो भगों से संपन्न है वो भगवान, बस ढूंढिए उनको। गुरुजी वेद में शूद्रों के बारे में क्या बात बताया गया है, काफी भ्रांति है, कृपया इस बारे में बताएं। कुछ नहीं बताया गया है, ये भ्रांति बहुत अलग, अब आप लोगों का प्रश्न विषय से काफी अलग जा रहा है, चर्चा हो चुकी है, आप जाकर हमारे चैनल पर जाएं, हमने चर्चा कर रखी है, इसमें कोई भ्रांति वाली बात नहीं है। गीता पढ़ लीजिए, गीता में चारों वर्णों की चर्चा श्री कृष्ण ने एक बार नहीं तीन चार बार की है। गीता के अंदर इन चार वर्णों का चर्चा, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, इन चारों की चर्चा आप पढ़ लीजिए। गीता वैदिक शास्त्र है, आपको स्पष्ट हो जाएगा कि क्या विचारधारा है। ठीक है, किसी दिन हम व्याख्यान ले आएंगे कि गीता के अनुसार इन चार वर्णों के बारे में क्या कहा गया है, तो व्याख्यान लेंगे। तो बहुत बड़ी बात है, मैं रिपीट कर कर कई बार बता चुका हूं इस विषय पर, और इस विषय पर वीडियोस भी हैं पीछे, उसको भी देख सकते हैं। चलिए, प्रणाम गुरुजी, DHYAN YOG में किसी स्वरूप को मन में स्थापित करें, कृपया मार्गदर्शन करें। जी नहीं, DHYAN YOG में कोई स्वरूप स्थापित करना नहीं होता। ठीक, जय हो।
Now what is difference between जीवात्मा and आत्मा? जीवात्मा is developed by आत्मा and जीवात्मा is with karma and sanskaras. जीवात्मा has karma, जीवात्मा has sanskaras, but आत्मा has no any karma and sanskar. क्या हम अपनी साधना से किसी दूसरे को मोक्ष तक पहुंचा सकते हैं? जी नहीं पहुंचा सकते। पंकज मिश्रा जी नहीं पहुंचा सकते। हम अपनी साधना से किसी को प्रेरणा दे सकते हैं, हम किसी को मोक्ष के मार्ग पर ले आ सकते हैं, ब्रह्म ज्ञान के मार्ग पर ला सकते हैं, लेकिन ब्रह्म ज्ञानी तो वो स्वयं ही बनेगा। हम अब किसी को ब्रह्म ज्ञान के मार्ग पर ले आ सकते हैं, लेकिन वो ब्रह्म ज्ञानी तो स्वयं ही बनेगा। ठीक है, और मोक्ष भी स्वयं ही प्राप्त करेगा। मार्ग पे लाया जा सकता है। संतों का काम, गुरु का काम मार्ग पे लाना ही है, बस यही करते हैं। ठीक, कैसी होती है आत्मा का आकार बताया हुआ है, आप पीछे जाइए, कई चर्चाएं हैं जिसमें कि आत्मा के विषय में बताया हुआ। थैंक यू सर जी। वेदांग पर विस्तृत चर्चा करें, की हुई है, वेदांग पर चर्चा की हुई है। ठीक, वेदांग पर पहले ही चर्चा की हुई है जी, आप उस चर्चा को देख सकते हैं। ठीक, तो विस्तृत चर्चा वेदांग क्या है उन पर एक चर्चा हो रखी है, एक वीडियो बना हुआ है, आप सर्च करेंगे चैनल में मिल जाएगा। गणेश पाथड़े जी, सदगुरु कोटि कोटि नमन प्रणाम, आपका भी अभिनंदन। संदीप कुमार जी, जय श्री कृष्ण। सरोज कृष्णानी जी अभिनंदन। अश्विनी चौधरी जी, सर कुछ मूर्ख पूरा वातावरण दूषित कर देते हैं, आप मार्गदर्शन करते रहें। गुरुजी इन्हें सही बात बताएंगे तो सर्पों को दूध पिलाने, ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं, ठीक ना। कुछ लोगों को जो है तो उनके वो करना, इसीलिए तो मैंने शुरुआत में इस विषय को छेड़ा कि कुछ लोग कमेंट कैसे कैसे करते हैं। सरोज कृष्णानी जी, आज फिल हुआ कि सनातन धर्म कितना गहरा है, शुक्रिया आपका। ठीक है जी, अभिनंदन आपका।
गुरुजी हम नेपाल से हूँ, मैना पाराजुली। गुरुजी मैं नेपाल से हूँ, हम व्यक्ति से मोक्ष हो सकते हैं? भक्ति से? जी हाँ, मोक्ष का ही साधन है भक्ति। विश्व यात्री नमः शिवाय। दिनेश ठाकुर, DHYAN YOG में किसका ध्यान करना है? किसी भी मूर्ति का ध्यान की चर्चा नहीं है, एक प्रारंभ है। ये एक शब्द में बताना, बता पाना संभव नहीं है कि DHYAN YOG में किसका ध्यान करना है। इसीलिए तो पूरा course है भैया एक महीने का। क्यों पूरा course है? इसीलिए course है, तो course ज्वाइन करें। और कल जिन्होंने course ज्वाइन कर रखा है, ग्यारह तारीख वाला course कल से शुरू हो जाएगा और आपको लगभग ग्यारह बजे तक आपको, अ, मैटर मिलने शुरू हो जाएंगे। आप उसके लिए चिंतित ना हो, ग्यारह बजे के बाद ही मिलेगा। तो, उम, वैसे तो टाइम ढाई तीन बजे का दिया हुआ है, लेकिन आपको कल जो मिलने वाला है वो लाइव सेशन नहीं। लाइव सेशन आने वाले ग्यारह तारीख के बाद किसी और समय पर सात दिन बाद या आठ दिन बाद लाइव सेशन आपको पहला लाइव सेशन मिलेगा, उसके फिर सात दिन बाद मिलेगा, उसके फिर सात दिन बाद मिलेगा। इस तरह से वन मंथ का course आपका कम, लास्ट में फिर एक फाइनल लाइव सेशन मिलेगा। ठीक है, तो चलिए इसी के साथ विराम देते हैं। लगभग एक घंटे का व्याख्यान आज भी संपन्न हुआ, तो समय की मर्यादा का भी ध्यान रखते हुए आज यहाँ पर विराम लेते हैं। आप सभी से विदा लेते हैं और कल फिर नौ बजे एक उचित व्याख्यान विषय लेकर उपस्थित हो जाएंगे। जुड़े रहें, बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब शेयर भी कर दें। आपको लगता है कि निश्चय ही शास्त्र तरीके से यहाँ पर शास्त्रों को आधार लेकर अध्यात्म को समझाना और लोगों को ध्यान की प्रक्रिया से जोड़ने का कार्य, ध्यान की प्रक्रिया से गंभीरतापूर्वक, खेल खेल में ऐसे ही मजाक में नहीं, खेल खेल में तो आप बहुत कुछ कर रहे हो, अच्छी बात है, करिए। खेल खेल में आप घर में बैठे बैठे ध्यान करिए, प्राणायाम कीजिए, ध्यान करिए, लेकिन गंभीरता से कुछ जानना है, कुछ समझना है, कुछ उपलब्धि करनी है इस क्षेत्र में, DHYAN YOG के क्षेत्र में, तो course ज्वाइन कीजिए। ठीक है, सन membership, JUPITER membership का course ज्वाइन कीजिए। तो नेक्स्ट जो course चालू होगा विधि पूर्वक वो उनतीस तारीख से हो, ट्वेंटी नाइन से। ठीक, तो चलिए कल के व्याख्यान में मिलते हैं नौ बजे, कल फिर लाइव चर्चा में मिलेंगे। बहुत बहुत आभार आप सभी का।